आज की कहानी है geetashree की aheri. सुनिए vaidehi के स्वर में। बहुत उबाऊ दोपहरी थी पतझड़ की। मन की शाखों से भी पत्ते झरने लगे थे। बाहर भीतर दोनों जगह ठूंठ दिखाई देने लगे थे। लंबे समय से घर में कैद, शहर में कैद, घुटती सांसों के साथ निर्वाह करते करते अब पतझड़ भीतर उतर गया था। तारा का मन था कि मास्क उतारकर फेंक दे, क्लिनिक में ताला लगाए और दूर निकल जाए, जहाँ कोई इंसान किसी केस के रूप में न मिले। सब यात्री हों, एक दूसरे से बेखबर, अपने में डूबे हुए। मुझे ब्रेक पर ले चलो रुद्र, मैं इन दिनों दिमागी तौर पर थक गई हूँ। साइकोलॉजिस्ट तारा ने अपने रिसर्चर प्रति रुद्र प्रताप पांडे का हाथ पकड़ा। चलो पांडे जी। प्यार से उसे पांडे जी कहती थी। अभी चल दूं तारा देवी, प्लानिंग करने दो, तुम्हें भी ऊब होती है। सोचो मेरा क्या हाल, किताबों में डूबा रहता हूँ, आंखों के सामने सिर्फ काले काले शब्द उल्टे पुल्टे तैरते दिखाई देते हैं। रुद्र ने चश्मा ऊपर सरकाया। यार प्लान तो करने दो। तारा को पति का अनुत्साह मायूस कर गया। प्लान कुछ नहीं होता, अप्रत्याशित अचानक उठकर कहीं चल देने का रोमांच ही अलग है। कहना यही चाहती थी उस रूखे सूखे पति से, लेकिन मन की बात मन में ही रही। मनोवैज्ञानिक थी, समझती थी पुरुष का मन और स्त्री का मन। पुरुष को कहाँ रोमांच चाहिए और स्त्री को कैसे किक मिलता है, दोनों समझ नहीं पाते एक दूसरे को और यहीं मात खा जाते हैं। संबंध यहीं से दरकने लगता है। बहुत छोटी सी फांक होती है जो धीरे धीरे बड़ी दरार बन जाती है। वह चुप रही। उसे अचानक कहीं दूर जाना था दो दिनों के लिए, किसी निर्जन वन में जहां कुछ सोचने समझने का मौका मिले। कुछ उलझ गई थी अपने भीतर। अकेले यात्रा पर कभी गई नहीं थी, इसलिए रुद्र को भी साथ चलने को कह रही थी। जिस प्रोफेशन में है उसमें सोचने का काम, उल, उलझने का काम बहुत होता है। हर केस उसके लिए एक जाल है जिसमें फंसे हुए लोगों को निकालना होता है। इधर एक केस महाजाल की तरह आया है और वह इस केस से कुछ दिन के लिए भागना चाहती थी। ठंडे दिमाग से इस पर सोचकर समाधान निकालना चाहती थी। यूं तो हर केस जटिल होता है, उसका काम ही ऐसा है, साधारण पेशेंट आते ही नहीं।
उसका काम चल निकला है। उसने कई केस सुलझा दिए हैं, इससे उसकी ख्याति बढ़ने लगी है। लेकिन एक केस जो कुछ दिन पहले आया वो तो बड़ा विचित्र था। उसे बुरा भी लग रहा था कि कोई स्त्री ऐसा कैसे कर सकती है। फिर दिल को तसल्ली देती कि जब पुरुष खुद बेवफा है तो किसी स्त्री पर दोष थोपना कहाँ तक उचित है। ये बेवफा से बेवफाई का मामला था, जिसमें अपने एक पार्टनर को धोखा दे रहे थे और दूसरे से धोखा खा रहे थे। उसके जीवन की दोनों स्त्रियां तो मस्त थीं, लेकिन पुरुष पेशेंट बनकर उसके क्लिनिक में पहुंच गया था। बेवफा को भी वफादार साथी की तलाश होती है। वो लड़का इसी तरह की मानसिकता का था जो इस वक्त पूरी तरह अवसाद में गिरकर बेहाल हो चला था और अब साइकेट्रिस्ट की शरण में था पूरी तरह से। छोटे शहर के सबसे रईस का मनचला बेटा नितिन सेठ, जिसे प्रेम करना कभी नहीं आया। उसके लिए लड़कियां टाइम पास थीं और शादी घर वालों की ज़रूरत। अनेक लड़कियां उसकी ज़िंदगी में आईं, उसे किसी से रत्ती भर प्रेम न हुआ। लड़कियों ने इससे प्रेम किया और इसने टाइम पास किया। रईस का बिगड़ैल बेटा अथाह खर्च कर सकता था, समय ही समय था उसके पास। अपनी मनपसंद लड़की से दोस्ती गांठ कर प्रेम का इजहार कर बैठता था और जब मामला गंभीर होने लगता था तो परिवार के दबाव का रोना रोकर खुद को अलग कर लेता था। जाने कितनी लड़कियों का दिल तोड़ा था, कितनों के अरमान निकले, कितनों का शाप झेला, उसे कभी फर्क न पड़ा। वह जैसे प्रेम का aheri था। अधिक से अधिक लड़कियों से प्रेम करने और उन्हें छोड़ने की आकांक्षा से भरा हुआ था। बताते हैं कि जब उसकी शादी हुई तो कितनी लड़कियां जार जार रोईं, कितने दिल टूटे। घर वालों ने पत्नी भी सुंदर, सुशील, गृह कार्य में दक्ष कन्या ढूंढ कर दी, जिसे पति के बाहरी कार्यकलापों से ज़्यादा मतलब नहीं रहता था, जैसा कि धनाढ्यों की पत्नियां होती हैं। आभिजात्य बोध से भरी हुई, अपने वैभव के लास्य में डूबी हुई पत्नी अमीरी के आनंद में डूबी रही और पति शादी के बाद भी वह उसी अंदाज में जीता रहा, मगर थोड़ी सावधानी से। पहले की तरह प्रेम की दीवानगी नहीं दिखाता था कि कहीं लड़कियां पत्नी तक न पहुंच जाएं।
उसके आखेट में अब सजगता आ गई थी। उसके दिल का प्रेम नगर हमेशा खाली रहा। न पत्नी प्रवेश कर पाई, न कोई लड़की। उसने प्रेम का पट खोला ही नहीं या उसे गंभीरता से लिया ही नहीं। सारी मौज हो रही थी, व्यर्थ का रोग क्या पालना। इससे बचते हुए जिंदगी निकल जाए तो बेहतर। जिंदगी कट भी रही थी मजे से, लेकिन भाग्य में कुछ और लिखा था। इसका पता पहले कहाँ चलता है, जब गुजरती है तो पता चलता है। भविष्य दबे पांव आता है बेआवाज। कुछ साल गुजरे, वह aheri ही बना रहा। इधर नितिन सेठ का भविष्य भी दबे पांव दाखिल हुआ था, जिसने इसे झिंझोड़ कर रख दिया था। इसके साथ जो घटा वह खुद उसके लिए महा अविश्वसनीय था। उसे यकीन ही नहीं हुआ कि उसे कभी किसी से प्यार हो सकता है, वो भी तब जब वह नैतिक रूप से किसी स्त्री के साथ बंधा हुआ है। एक ऐसी लड़की के प्यार में वह पागल हो गया था जो उसे कभी हासिल नहीं हो सकती थी। उस तरह तो कतई नहीं जैसे शादी से पहले की प्रेमिकाएं हासिल हो जाती थीं, जिन्हें वह अपने मन बदलाव के लिए प्रेमिका का दर्जा देता था और छोड़ देता था। अपनी चार वर्षीय बेटी की अविवाहित क्लास टीचर से प्रेम कर बैठा था नितिन। पहले ही दिन जब प्ले स्कूल में बेटी को छोड़ने गया था तो वहाँ जो मनमोहिनी शिक्षिका मिलने आई वह सीधे उसके दिल में उतर गई। वहाँ से लौटा तो दिल में एक मूरत लिए हुए वह रोज बेटी को छोड़ने और लेने जाने लगा। न पत्नी न कोई सेवक, किसी के जिम्मे नहीं थे ये काम। नितिन को इतना जिम्मेदार देखकर घर वाले बड़े प्रसन्न हुए। नन्ही बेटी भी अपने पापा को चहकते देखकर खुश होती रहती। उसे पापा का संग साथ जो मिल रहा था। धीरे धीरे टीचर भी उसके मोह में पड़ गई। तारा ने इतनी बातें सुनी। नितिन इसके बाद चुप हो गया था। फिर दिक्कत कहाँ है नितिन, हुआ क्या? क्या ब्रेकअप हो गया? क्या बात है जो आपको खाए जा रही है? खुलकर बताएं तो हम कोई रास्ता निकालेंगे। नितिन ने बात आगे बढ़ाई। जो नितिन लड़कियों को कंट्रोल करता था उसे अब टीचर कंट्रोल करने लगी थी। नितिन की पूरी जिंदगी, समय और यहाँ तक कि रुपए पैसे सब टीचर के कंट्रोल में चले गए थे। नितिन ने उसके मोह पाश में आकर उसे सब कुछ सौंपना शुरू कर दिया था। उसे पहली बार किसी से प्यार हुआ था। ऐसा एहसास किसी लड़की के साथ नहीं हुआ था। पहली लड़की थी जो उसके प्रेम नगर की स्थायी नागरिक बनना चाहती थी। फिर तो आपने उसे विवाह का प्रस्ताव दिया? तारा ने पूछा। मैम, दिक्कत यह है कि जैसा जीवन मैं जीता था वैसा जीवन वो जी रही है। मुझे संदेह है कि वो मल्टीपल रिलेशनशिप में विश्वास करती है। मुझ मुझसे पहले से उसका एक बॉयफ्रेंड है।
उसे नहीं छोड़ रही है, क्योंकि उसे मुझ पर भरोसा नहीं। मैं शादीशुदा हूँ, यही कहकर वो मुझे अपनाना नहीं चाहती। प्यार मुझसे करती है, लेकिन मुझे उसके पुराने प्रेमियों के किस्से सुनने पड़ते हैं। बहुत यातनादायी है ये सब, पीड़ा होती है, मैं नहीं सुन सकता। और कोई समस्या? उसने अभी 28 लाख रुपए मुझसे झटक लिए। उसे ज़रूरत थी, मैं उसके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, मैंने दे दिए। ओह, पैसा कोई बड़ी चीज़ नहीं मैम, मैं कुछ भी कर सकता हूँ अगर वो सिर्फ मेरी बनकर रहे। उसमें वफा नाम की चीज़ नहीं, कमिटेड नहीं है मेरे प्रति, किसी के प्रति नहीं, उन प्रेमियों के प्रति भी नहीं जिनके किस्से मुझे सुनने पड़ते हैं। ये सुनकर तारा को थोड़ी हंसी आई। उसने हंसी रोकी, बस मुस्कुरा कर रह गई। वो बहुत झूठ बोलती है और अब मैं थक गया हूँ। मुझे लगता है वो मैं बर्बाद हो रहा हूँ। मुझे बचा लीजिए, बचने का तरीका बताइए। बहुत तकलीफ से गुजर रहा हूँ, किसी के सामने दुख बता नहीं सकता। दोस्त मजाक उड़ाते हैं, उनका कहना है तेरा किया तुझ तक लौट कर आया है, तेरा पाप है। सच है, मैंने अनेक लड़कियों के दिल तोड़े हैं, उन्हें इस्तेमाल किया है, झांसे में रखा है और फिर छोड़ दिया है। उनकी आहें लगी हैं मुझे। मैं क्या करूं जब मुझे किसी से गंभीर प्रेम हुआ ही नहीं। वह एहसास अपने आप आता है ना मैम, प्रेम का कोई स्विच नहीं होता ना कि मैं ऑन कर देता। अब जबकि सच में किसी से प्रेम कर बैठा तो हर तरफ अंधेरा नजर आ रहा है। मैं खुद को नहीं समझ पा रहा हूँ, ना समझा पा रहा हूँ ये क्या हो रहा है मेरे साथ। इसके बाद वह खामोश हो गया। यह पहला सेशन था। तारा केस सुनकर समझ गई कि दो सेशन और होगा तब जाकर कहीं ये मसला हल होगा। बहुत आसान केस नहीं था। गहरे प्रेम से बाहर किसी को निकालना किसी अंधे कुएं से बाहर निकालने जैसा है। इस केस में एक बात अच्छी लग रही थी कि नितिन खुद बाहर निकलने के लिए छटपटा रहा था। बस उसे किसी प्रेरणा की ज़रूरत थी। उसकी तलाश में वह साइकोलॉजिस्ट की शरण में चला आया था। पहले सेशन के बाद तारा दोबारा मिली उससे। तब भी उतनी ही तकलीफ में था, थोड़ा और कमज़ोर लग रहा था, मानो खुद से लड़ते लड़ते जख्मी होकर थक गया हो। तारा ने देखा एक आकर्षक नौजवान उसके सामने दीनहीन होकर बैठा था। बाल उलझे हुए, शर्ट जीन्स उस पर फब रही थी, गले में सोने की मोटी चेन पहने था जिसकी डिज़ाइन जंजीर जैसी थी। वैसा ही सोने का ब्रेसलेट उसके दाएं हाथ में था। सोने की तीन अंगूठियां थीं रत्नों वाली। वह अपनी अंगुली बार बार अपनी महंगे मोबाइल पर फिरा रहा था।
बार बार स्क्रीन को लॉक करता, फिर अनलॉक करता। बेचैनी की हालत थी। उससे मुक्त की चाहत थी। बड़ी उम्मीद से आया था। तारा ने उसे फिर कोई उपाय नहीं बताया। तीसरे और आखिरी सेशन से पहले उसने अपने रूटीन में परिवर्तन करने को कहकर वापस भेजा। घर पर तारा इस केस के बारे में सोचते सोचते थक गई। कई बार बहुत आसान चीज़ें बहुत मुश्किलें पैदा कर देती हैं। तारा कुछ ठोस रास्ता निकालना चाहती थी जिससे नितिन को आराम पहुँचे। वह रिश्ते से सुरक्षित बाहर निकल आया। उसका काम था अपने क्लाइंट को ठीक करके भेजना। दिमाग थकने लगा तो तारा ने रुद्र को दो दिन के लिए कहीं घूमने का प्रस्ताव दिया, जिसे रुद्र ने नकार दिया था। रुद्र से भिड़ने के बजाय तारा ने तीसरा सेशन रख लिया। नितिन उसी तरह उलझा हुआ आया था। तारा ने उसे सलाह दी थी कि अपनी शामें कैसे बिताएँ। नितिन ने ईमानदारी से बयान किया, शाम होते ही मुझे बेचैनी होने लगती है, जैसे सिगरेट और शराब की तलब होती है। मुझे उससे मिलने की तलब होती है शाम होते ही। वह शाम को ऐसा माहौल क्रिएट कर देती है कि मुझसे रुका नहीं जाता। चला जाता हूँ उसके पास, उसके वश में हो जाता हूँ, जबकि मैं उससे अलग होना चाहता हूँ, छूटना चाहता हूँ। मैं जानबूझकर धोखे खाता नहीं रह सकता। उसने मेरी कमज़ोरी भांप ली है। तीन बजे थे उस वक्त। तारा ने उसे मोबाइल ऑफ करने को कहा। उसने आज्ञाकारी बच्चे की तरह किया भी। तारा उससे दूसरी बातें करने लगी और समझाया कि ठीक शाम को आप रोज़ मोबाइल ऑफ कर लें, कुछ दिन ऐसा करें, कुछ और उपाय बताऊंगी, कुछ दवाइयाँ भी खानी होंगी आपको। तारा उसे अपने पास पाँच बजे तक रोकना चाहती थी, तब तक मोबाइल भी ऑफ रखने देना चाहती थी। मोबाइल ऑफ करते ही वो थोड़ा शांत पड़ा, अपनी हॉबी पर बात करने लगा, घर परिवार की बातें। तारा ने नोटिस किया वह मजाकिया भी था, उसकी बातों में अलग रूमानियत थी। अचानक नितिन बेचैन हुआ, मोबाइल उठाया और झट से ऑन कर लिया। तारा उसे रोकती इससे पहले वह मोबाइल कान में लगाता हुआ वहां से बाहर भागा। इस वक्त घड़ी में सवा चार ही बजे थे। पाँच बजे तक भी उसे इंतज़ार न किया गया। तारा जानती थी अब वह नहीं लौटेगा। वह एक aheri है जो खुद को बचाने की अनिच्छा की वजह से अपनी कामनाओं के अरण्य में ढेर हो जाएगा। अब तारा को अकेले ब्रेक पर जाने की तलब जगी थी। यदि कहानी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें।